Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आप लोगों के लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि जेमिनाई यानी कि मिथुन राशि वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, सो ये रीडिंग कहीं ना कहीं आपके साथ रेजोनेट ज़रूर होगी। ये रीडिंग August 2023 के लिए है। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश हो। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। सो आइए जानते हैं जेमिनाई पीपल, ये August का महीना जनरल एनर्जीज की फॉर्म में आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। इस महीने की जनरल एनर्जीज आपके लिए किस तरह की होंगी, आइए जानते हैं जेमिनाई पीपल, ये महीना जनरल एनर्जीज की फॉर्म में आपके लिए किस तरह का रहने वाला है। तो यहाँ पर पहला कार्ड है एट ऑफ फायर का कार्ड है। The next card over here is eight of cups का कार्ड है। The next card over here is seven of cups का कार्ड है। The next card is queen of cups का कार्ड है यहाँ पर। The next card is four of fire का कार्ड है। द नेक्स्ट इज जस्टिस का कार्ड है। The next card over here is strength का कार्ड है। The next card over here is ten of pentacles का कार्ड है। बॉटम ऑफ द डेक पर टेन ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पर। सो जेमिनाई पीपल, आप इतनी बात तो जानते होंगे कि आप एक एयर साइन पर्सनालिटी हैं, बट इस पूरे महीने में आप एक वाटर साइन पर्सनालिटी की तरह एक्ट करने वाले हैं।
इस महीने में इमोशंस में बहुत ज़्यादा फेरबदल होता हुआ मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। आप किसी सिचुएशन से मूव ऑन करते हुए नज़र आ रहे हैं। आप किसी सिचुएशन से खुद को इमोशनली डिटैच करने वाले हैं और ये ज़रूरी नहीं है कि कोई रिलेशनशिप ही हो, कोई आपकी लाइफ की कोई भी सिचुएशन हो सकती है, उस सिचुएशन से आप मूव ऑन करने वाले हैं। आपको ऐसा लगेगा कि आपने ज़रूरत से ज़्यादा टाइम इस सिचुएशन पर स्पेंड कर दिया है, अब आपको आगे बढ़ना है। आप अपनी लाइफ में बड़े चेंजेस करने के लिए ज़िंदगी को एक नए नज़रिए से देखने वाले हैं। आपकी प्रायोरिटीज़ चेंज होती हुई नज़र आ रही हैं। आप अपने घर से दूर जा सकते हैं, मतलब या तो आप जॉब के लिए जा सकते हैं या फिर आप कुछ नई चीज़ प्लान कर रहे हैं, किसी और शहर में जाकर रहना आप स्टार्ट कर सकते हैं। इस तरह की एनर्जीज यहाँ पर नज़र आ रही हैं। ये एट ऑफ फायर का कार्ड है। बहुत सारी चीज़ें इस महीने में आपकी लाइफ में घटित होंगी, तो इतनी सारी चीज़ों को एक साथ होता हुआ देखकर आप थोड़ा स्ट्रेस्ड भी रहेंगे, लेकिन स्ट्रेस आपको लेना नहीं चाहिए क्योंकि ये पॉजिटिव अपॉर्चुनिटीज़ हैं, सब चीज़ें पॉजिटिव होंगी, तो इतना स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। आपकी लाइफ में अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स होंगे, बहुत रैपिड चेंजेस होंगे, आप मल्टीटास्किंग कर सकते हैं। अपनी इस एबिलिटी को ज़रूर पहचानिएगा। इस मंथ में आप बिजनेस को लेकर कोई ट्रैवलिंग कर सकते हैं। इस मंथ में आपका किसी के साथ सोशल मीडिया के थ्रू कोई कनेक्शन बन सकता है, किसी पुराने फ्रेंड के साथ आप कांटेक्ट में आ सकते हैं या कोई नया पर्सन आपके कांटेक्ट में आ सकता है। ठीक है, यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। इस महीने में आपको डिसीजन बनाने में बहुत ज़्यादा परेशानी होने वाली है। चीज़ों में क्लैरिटी ना होने की वजह से आप प्रोक्रास्टिनेशन की एनर्जीज में बहुत ज़्यादा रहेंगे। आप जो आपकी डिज़ायर है ना, उसके ऊपर तो एटलीस्ट आपको क्लैरिटी होनी चाहिए, उस पर क्लैरिटी लेकर आपको आगे की ओर बढ़ना चाहिए। आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, किस ऑप्शन को ऑप्ट करना है ये आपको समझ नहीं आएगा। लेकिन अगर डिसीजन मेकिंग कई बार कंपलसरी भी हो जाती है तो उसके लिए आपको पहले थोड़ा टाइम मेडिटेट करना चाहिए, फिर ये समझना चाहिए कि जो इतने सारे ऑप्शंस हैं आपके पास, आपके लिए उसमें से कौन सा बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, उस ऑप्शन को चूज़ कीजिए। इस महीने में एडिक्शंस आपको हो सकती हैं, हो सकता है आप मोबाइल पर बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करें, आप सर्फिंग बहुत ज़्यादा करें, यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करें, ऐसी एनर्जीज भी यहाँ पर नज़र आ रही है। यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। देखिए, अपने इमोशंस को बाहर आने दीजिएगा, अपने इमोशंस को दबाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरों के प्रति इस महीने में आपका जो बिहेवियर है काफ़ी केयरिंग रहेगा, कंपैशनेट रहेगा। आपको अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो कुछ इंसाइट्स आएंगे। आप दूसरों की केयर तो करने वाले हैं, बट अपनी केयर करना मत भूलिएगा। अपने आप को भी प्राथमिकता दीजिएगा, अपने इंट्यूशन के ऊपर आपको ट्रस्ट रखना ज़रूरी है। आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड्स के लिए आपका प्यार गहरा होता हुआ नज़र आ रहा है। आप अपने दिल की बात इस महीने में ज़्यादा सुनते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर फोर ऑफ फायर का कार्ड है। आपके पास एक रीज़न है फॉर हैप्पीनेस, ठीक है।
आप अपनी लाइफ को सेलिब्रेट करने वाले हैं। डिवाइन को थैंक यू कहना मत भूलिएगा। उन्होंने जो कुछ भी आपको दिया है उसके लिए डिवाइन को थैंक यू ज़रूर कहिएगा। उससे आपकी लाइफ के अंदर पीस, प्रॉस्पेरिटी आएगी। और सिर्फ डिवाइन को ही थैंक यू नहीं कहना है, अगर आपके जीवन के अंदर कोई स्पेशल कंट्रीब्यूशन अपनी दे रहा है तो उसे भी ग्रैटिट्यूड ज़रूर दीजिएगा। आपकी लाइफ में इस महीने में पीस, कंटेंटमेंट की एनर्जीज बहुत ज़्यादा होंगी। आपकी पर्सनल ग्रोथ होती हुई नज़र आ रही है। आपका कोई बहुत बड़ा सपना पूरा होता हुआ नज़र आ रहा है। घर परिवार से रिलेटेड आपका कोई सपना पूरा होने वाला है। अब ये मैरिज की एनर्जीज होंगी कि नहीं होंगी, ये तो जब हम लव लाइफ की एनर्जीज देखेंगे तब ज़्यादा क्लियरली पता लगेगा। यहाँ पर जस्टिस का कार्ड है। देखिए, इस महीने में अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो वो कोर्ट केस आपकी फेवर में होगा। अपने लिए स्टैंड ज़रूर लीजिएगा। आपका जो बिलीफ सिस्टम है उस पर आपका स्टैंड लेना बहुत ज़रूरी है। सिचुएशन की हर एक साइड को पहचानने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। आप अपनी लाइफ के अंदर एक विनिंग पोजीशन में आ सकते हैं अगर किसी भी साइड को बाइस्ड होकर फैसले नहीं लेंगे तो। अपने आप में एक चीज़ दिमाग में रखिएगा कि अगर आप गलत कोई कर्मा करेंगे ना तो वो कर्मा इसी मंथ में आपकी तरफ को वापस आ सकता है। यहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड है। इस महीने में हर एक चीज़ में अपना हंड्रेड परसेंट आपको देने की ज़रूरत है। आप अपनी स्ट्रेंथ की एनर्जीज में आते हुए भी नज़र आ रहे हैं, लेकिन आपको फॉरगिवनेस भी प्रैक्टिस करनी है। आपको खुद को माफ़ करना है उन सभी गलतियों के लिए जो आपने पास्ट में की हैं। आपको उन लोगों को माफ़ करना है जिन लोगों ने आपकी लाइफ के अंदर कुछ नेगेटिव रोल अदा किया है, ठीक है। वो उनका रोल था, उन्होंने वो रोल प्ले किया, उससे आप क्यों अपने आप को स्टक कर रहे हैं। आपको ये समझना होगा कि आप पहले से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए हैं। अपनी स्ट्रेंथ में कम्प्लीटली आप तभी आ पाएंगे जब आप खुद को या दूसरों को माफ़ कर पाएंगे। यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इस महीने में आप अपने आप को फाइनेंशियली सिक्योर फील करेंगे। आपकी फैमिली के साथ भी आप बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी महसूस करेंगे। आपको कोई पैतृक संपत्ति मिल सकती है, ठीक है। पीस, कंटेंटमेंट की एनर्जीज आपकी लाइफ में नज़र आ रही हैं आती हुई। आप अपने फैमिली ट्रेडिशंस को ऑनर करेंगे। आप अपनी फैमिली के ट्रेडिशंस को फॉलो करने की भी पूरी कोशिश करेंगे और आपको आपके फैमिली ट्रेडिशंस के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें पता लगेंगी। ये एनर्जी है यहाँ पर। यहाँ पर टेन ऑफ कप्स का कार्ड है। देखिए, आपकी मैरिड लाइफ, अगर आप मैरिड हैं तो बहुत अच्छी जाने वाली है। आप अपने बच्चों के बारे में कुछ प्लान करते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर आपके बच्चे हैं तो आप अपने बच्चों को अच्छे संस्कार देते हुए नज़र आ रहे हैं। इमोशनल कंटेंटमेंट आपको मिलेगी। आपके आसपास कुछ ऐसे लोग होंगे जिन्हें आप कंप्लीटली ट्रस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हैं आपकी general energies. I hope Gemini people आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए जेमिनाई पीपल, अब हम देखते हैं ये महीना उन लोगों के लिए किस तरह का रहने वाला है जो लव लाइफ के बारे में जानना चाहते हैं। आइए जानते हैं ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का होगा। आइए जानते हैं ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। जेमिनाई पीपल, आइए जानते हैं ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का होगा। लव लाइफ के लिए तो कार्ड्स ही बहुत सारे निकल कर आए हैं और अपने आप निकल कर आए हैं। फाइव ऑफ फायर का कार्ड है, एस ऑफ फायर का कार्ड है यहाँ पर। The next is five of pentacles का कार्ड है, पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, नाइन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है यहाँ पर। Then is six of pentacles का कार्ड है, नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, टेन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है and bottom of the deck पर टू ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। इस महीने में सबसे ज़्यादा ट्रिगर्स आपको आपकी लव लाइफ में ही मिलते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। सो, सबसे पहले हम उन लोगों की बात करते हैं जो अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट की स्टेट में हैं। जेमिनाई पीपल, जो लोग अभी अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट स्टेट में नहीं हैं, इस महीने में आप अपने पार्टनर के पीछे पीछे भागने वाले हैं। आप अपने पार्टनर से खुद से बात करने की कोशिश करेंगे, उनके सामने आप एक प्रैक्टिकल प्रपोजल रखेंगे। पहले आपके अंदर इतनी हिम्मत नहीं होगी कि आप अपने पार्टनर से डायरेक्टली बात करें। पहले आप चीज़ों के बीच में जगल करने वाले हैं। आपको ऐसा लगेगा कि आपको बात करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। जब आपको आपके जीवन के बाकी स्फेयर्स में थोड़ा सा बैलेंस महसूस होगा ना, तब आपको ऐसा लगेगा नहीं नहीं अब तो बात करनी चाहिए, बिकॉज टाइम आपको फेवर कर रहा है। ठीक है, तो आप अपने पार्टनर से अचानक से बात करने की कोशिश करेंगे। पहले आप बहुत प्रैक्टिकली उनसे बात करेंगे, आपके पार्टनर भी उसी तरीके से सामने से आपसे बात करेंगे। फिर आप इमोशनल होकर बात करेंगे, तब आपके पार्टनर और आपके बीच में मनमुटाव होगा, आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े की एनर्जीज होंगी। ठीक है, आपको ये समझ नहीं आएगा कि आपके पार्टनर इतना ज़्यादा आपके साथ रूड क्यों है, क्यों वो अपने दिल की बात आपसे नहीं कह रहे हैं। इतना ट्रांसफॉर्मेशन किसी भी इंसान में कैसे आ सकता है। ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा परेशान करेगी, रातों को आप सो नहीं पाएंगे, वो लड़ाई झगड़ा आपके लिए एक ट्रिगर का काम करेगा। अब आपके पास यहाँ पर अपनी डायरेक्शन को चेंज करने के दो ऑप्शंस होंगे। एक ऑप्शन ये होगा आपके पास कि आप अपने इस रिलेशनशिप से मूव ऑन कर जाएं। दूसरा ऑप्शन आपके पास ये होगा कि आप जानने की कोशिश करेंगे कि इस रिश्ते में क्या चल रहा है, क्यों आपके पार्टनर के अंदर इस तरह के बदलाव आ रहे हैं। और यहाँ पर एक चीज़ की क्लैरिटी मुझे बहुत ज़्यादा है कि आप एक क्रॉस रोड की सिचुएशन पर आकर डेफिनेटली खड़े होंगे। आपको समझ नहीं आएगा कि अब करना क्या है, बट आपकी जो भी प्रायोरिटी हो आप उस चीज़ की तरफ को डिसीजन बनाइएगा। आप अपने बारे में ज़्यादा सोचते हैं तो मूव ऑन कर जाइएगा। अगर आपको ये रिश्ता चाहिए ही चाहिए तो इस रिश्ते के बारे में डीपली जानने की कोशिश कीजिएगा। आप बहुत टाइम से ये समझते आए हैं कि इस रिश्ते में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब आप डिटेल में जाने की कोशिश करेंगे तब आपको पता लगेगा कि इस रिश्ते में ब्लैक मैजिक का इफेक्ट है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर के अंदर इतनी ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। यहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज़ नज़र आती हैं, या तो ये रिश्ता हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा या इस रिलेशनशिप की जो भी चैलेंजिंग सिचुएशन है उसे आप हमेशा के लिए ख़त्म कर पाएंगे। ठीक है, तो ये है आपके लिए एनर्जीज जो लोग अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट जोन में हैं। अब हम बात करते हैं जेमिनाई पीपल जो लोग अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में हैं। इस महीने में आपका आपके पार्टनर के साथ लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा रहने वाला है। आप अपने पार्टनर के सामने कोई भी बात रखेंगे वो आपकी हर बात को काटते हुए आपको महसूस होंगे। आप अपनी तरफ से बैलेंस लाने की कोशिश करेंगे ताकि आपके पार्टनर आपके साथ कोई मतभेद ना डेवलप कर लें, तो आपके पार्टनर उस बैलेंस की स्टेट में आना ही पसंद नहीं करेंगे। आप अपने इमोशंस को अपने पार्टनर के सामने बहुत खुलकर रखेंगे, आपके पार्टनर अपने इमोशंस को आपसे हाइड करेंगे। आप अपने पार्टनर से कमिटमेंट मांगेंगे अगर, तो आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट देने के लिए तैयार नहीं होंगे। आपके पार्टनर अपने करियर के ऊपर इस महीने में ज़्यादा फोकस करने वाले हैं और ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा डाउट में डालेगी कि अचानक से ही आपके पार्टनर को क्या हुआ कि अब उन्हें सिर्फ अपने करियर पर ही फोकस करना है। आप अपने पार्टनर के पीछे पीछे भागते हुए नज़र आ रहे हैं। आपका दिल कहेगा कि आपके पार्टनर सही कह रहे हैं, उन्हें अपने करियर के लिए कुछ टाइम चाहिए, लेकिन आपका दिमाग कहेगा कि ये बात गलत है। आपके पार्टनर कुछ ऐसी चीज़ कर रहे हैं जिसका शायद आपको पता नहीं लग पा रहा है। आपको रातों को नींद नहीं आएगी, आपको इस रिश्ते को खोने का डर सताता रहेगा। आप इस रिलेशनशिप को टूटता हुआ महसूस करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर ने ये रिलेशनशिप अपनी साइड से ख़त्म ही कर दिया है, लेकिन आपको इस रिलेशनशिप में एक नई दिशा मिलेगी जहां पर आपको इस रिश्ते की सच्चाई का अनुभव होगा। आपको ये पता लगेगा कि आपके रिश्ते के अंदर कोई थर्ड पार्टी एनर्जी एग्जिस्ट कर रही है जो आपके पार्टनर की एनर्जीज को चेंज करने की कोशिश कर रही है किसी ब्लैक मैजिक के इफेक्ट से। ठीक है, आपके पार्टनर से आपको कंटेंटमेंट इस महीने में महसूस नहीं होगी। तो आपको अपने रिश्ते का चार्ज लेना है, अपने पार्टनर से लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। लड़ाई झगड़ा करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाली है, इस बात को समझ लीजिएगा। आपके पार्टनर आपके इमोशंस को नहीं समझ रहे हैं, आपके पार्टनर आपके प्रैक्टिकल प्रपोजल को नहीं समझ पा रहे हैं, वो जिस तरह का प्रपोजल आप उनसे चाह रहे हैं वो आपको दे नहीं पा रहे हैं। तो इसके पीछे क्या कारण है ये तो आपको बेसिकली जानने की बेहद ज़रूरत है। ठीक है, सो आई होप आपको ये एनर्जी भी क्लियर हो गई होगी। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो लोग सिंगल हैं। इस महीने में कोई भी प्रपोजल आपकी तरफ अगर बढ़ेगा तो आपके अंदर सिर्फ ट्रस्ट इश्यूज ही डेवलप होंगे। आप किसी भी पर्सन पर रिलाई नहीं करने वाले हैं। आपको ऐसा लगेगा वो पर्सन आपकी लाइफ के अंदर आपके लिए कोई ना कोई प्रॉब्लम खड़ी कर देगा। आपका नज़रिया किसी के साथ मैच नहीं होने वाला है। अगर सच में अपनी शादी करवाना चाहते हैं इस महीने में कि सेट हो जाए या डेट फिक्स हो जाए, तो उसके लिए अपने अंदर कुछ बदलाव लेकर आइए, ठीक है। आपको जो प्रपोजल सामने से मिलने वाला है वो कोई गलत नहीं है। इस जगलिंग एनर्जी से आपको खुद बाहर निकलना है, अपने आप को बैलेंस में लेकर आइए। ये जो पर्सन है जिसकी तरफ से आपको प्रपोजल आ सकता है वो उसके ज़ोडिएक साइन हो सकते हैं कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस, ठीक है। ये लोग बहुत ही ग्राउंडेड भी होते हैं, स्ट्रांग होते हैं और एक बार अगर इन्हें कोई ठुकरा दे तो ये दूसरे को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो इसलिए सोच समझ के फैसला लीजिएगा। ओके, सो आई होप जो लोग सिंगल हैं आपको भी ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। और अपने रिश्ते के बारे में किसी से भी मत कहिएगा, मतलब अगर आपका रिश्ता कहीं फिक्स हो रहा है अपने मदर फादर को भी कह दीजिएगा कि वो बाहर रिश्तेदारी में बात ना करें, क्योंकि कोई आपकी शादी के ऊपर रोक भी लगा सकता है इस महीने में, इस बात का ध्यान रखिएगा। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं जेमिनाई पीपल ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपके करियर की एनर्जीज किस तरह की होंगी, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं जेमिनाई पीपल ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है क्वीन ऑफ फायर का कार्ड है। The next card is the wheel का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is three of fire का कार्ड है। The next card over here is nine of pentacles का कार्ड है। The next card is four of cups का कार्ड है। द नेक्स्ट इज जस्टिस का कार्ड है। The next card over here is king of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर एस ऑफ फायर का कार्ड है। सो जेमिनाई पीपल ये महीना आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छा है। बहुत अच्छी ट्रांसफॉर्मेशनल एनर्जी आप इस महीने में विटनेस करेंगे। एक नई शुरुआत आपके करियर में आपको देखने के लिए मिलेगी। आपके करियर में जो भी डिले पोस्टपोनमेंट की एनर्जी चल रही थी वो एनर्जी यहाँ पर ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। इस महीने में आप एक नई डायरेक्शन में मूव करेंगे, जिसमें मूव करते हुए आप काफ़ी इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। आप अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथ में ले पाएंगे। आपको ये महसूस होगा कि आप तो अपने आप को ऐसे ही अंडर एस्टिमेट करते जा रहे थे, ऐसी कोई चीज़ नहीं है जीवन में जो आप नहीं कर सकते हैं। आपको थोड़ा सा बैलेंस बिठाने की ज़रूरत है अपने पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ के बीच में। इस महीने में जो भी करियर के रिगार्ड में आप प्लानिंग करेंगे, लॉन्ग टर्म प्लानिंग आपको करनी है। बहुत टाइम से अगर आप किसी अपॉर्चुनिटी का इंतज़ार कर रहे हैं तो वो अपॉर्चुनिटी आपको इस महीने में मिलती हुई नज़र आ रही है। इस महीने में आपका जो इनकम का सोर्स है वो बढ़ने वाला है। आप अपनी लग्जरीज पर स्पेंड करते हुए नज़र आ रहे हैं। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मिलने की वजह से आप थोड़ा सा अंदर इंट्रोवर्ट होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा कि अगर आप अपने फाइनेंशियल ग्रोथ किसी के साथ शेयर करेंगे तो शायद कुछ हर्डल्स का सामना आपको फिर दोबारा से करना पड़े। इतने टाइम से कई चीज़ें आपके करियर में ऐसी थी जिसे आप समझ नहीं पा रहे थे, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल रही थी, आप समझ नहीं पा रहे थे। इस मंथ में आप उन अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब भी कर पाएंगे और ये जो डिसकंटेंटमेंट है ना आपको आपके करियर की वजह से, वो डिसकंटेंटमेंट दूर होती हुई नज़र आ रही है। अगर आपके करियर के रिगार्ड में आप कोई कोर्ट केस विटनेस कर रहे हैं, कुछ भी ऐसा हुआ है, कंपनी के साथ कुछ हुआ है या कुछ, उसमें आपकी जीत डेफिनेटली होगी। यूनिवर्स आपके साथ इस मंथ में आपके करियर की टर्म्स में जस्टिस करने वाले हैं। आप दूसरों के प्रति कंपैशनेट रहिएगा। इस मंथ में अपने करियर में जो भी काम आप शुरू करेंगे उसे ख़त्म ज़रूर करिएगा। ग्राउंडेड रहिएगा, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। आपको फाइनेंशियल सिक्योरिटी मिलती हुई नज़र आ रही है। आपकी लाइफ प्रॉस्पेरिटी की ओर बढ़ेगी। जिस भी काम में आप हाथ डालेंगे उसमें आप सक्सेसफुल होंगे। हर एक चीज़ आपके लिए बहुत ब्यूटीफुली टर्न होगी। थोड़ा सा पेशेंस रखकर आगे की ओर बढ़िएगा। एक ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी जिससे कि आपके करियर की एनर्जीज कम्प्लीटली चेंज हो जाएगी। अपने करियर को लेकर बोल्ड, करेजियस और ऑप्टिमिस्टिक आपको रहना है, एक्शन लेना है, निरंतर एक्शन लेते जाना है, करियर में रुकना नहीं है। ओके, सो आई होप आपको आपके करियर की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। जेमिनाई पीपल, आइए जानते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी हेल्थ किस तरह की होगी, आइए जानते हैं जेमिनाई पीपल, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है नाइट ऑफ फायर का कार्ड है यहाँ पर, एस ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है यहाँ पर, the next card over here is nine of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर किंग ऑफ फायर का कार्ड है यहाँ पर। देखिए जेमिनाई पीपल, आपकी जो हेल्थ की एनर्जीज हैं वो वैसे तो बेटर है, लेकिन हेल्थ आपकी आपके अपने रीजंस की वजह से खराब हो सकती है। अगर आपको बिना किसी मतलब से स्ट्रेस हो रहा है, आप किसी और की ज़िंदगी को देखकर अपने आप में इनसिक्योरिटी फील करेंगे तो वो स्ट्रेस की वजह से आपका जो स्लीपिंग पैटर्न है वो डिस्टर्ब रहेगा, और जब स्लीपिंग पैटर्न डिस्टर्ब रहेगा तो हेल्थ को लेकर इश्यूज तो आएंगे ही आएंगे। अपने हेल्थ को लेकर खुद को मोटिवेटेड रखना है कि अपनी हेल्थ को बेटर बनाना है, ठीक है। अपनी हेल्थ का चार्ज अपने हाथ में लेना है। आप कैसे अपनी हेल्थ को मजबूत कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अपनी हेल्थ को लेकर किसी भी तरह की अगर आप निग्लिजेंस की एनर्जीज अडॉप्ट करेंगे तो उससे आपका ही नुकसान होने वाला है। हेल्थ को लेकर कुछ चैलेंजेस का सामना इस मंथ में आपको करना पड़ेगा, लेकिन अगर आपके अंदर डिटर्मिनेशन होगी कि आप इन चीज़ों को ओवरकम कर पा पाएंगे या फिर आप अपनी डाइट के ऊपर फोकस कर पाएंगे, आप अपने फिजिकल एक्सरसाइजेस के ऊपर फोकस कर पाएंगे, तो आपकी हेल्थ अच्छी हो सकती है, ठीक है। तो घबराने की बात नहीं है, it is all dependent upon you. ये सारी चीज़ें आपके ऊपर कम्प्लीटली डिपेंड करती हैं कि किस तरीके से आप अपनी हेल्थ की एनर्जीज को चैनलाइज करते हैं, ठीक है। सो आई होप आपको आपकी हेल्थ की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं कि इस महीने में आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग की एनर्जीज किस तरह की होंगी। क्या इस महीने में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर सकते हैं? क्या इस महीने में आपको अपना ड्रीम हाउस बनाना चाहिए जेमिनाई पीपल? आइए जानते हैं। क्या इस महीने में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर सकते हैं? क्या इस महीने में आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है किंग ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, then is nine of pentacles का कार्ड है, द नेक्स्ट इज जस्टिस का कार्ड है, the next card over here is ace of fire का कार्ड है, the next card is king of swords का कार्ड है, the next card is page of pentacles का कार्ड है, फाइव ऑफ फायर का कार्ड है and bottom of the deck पर वाइस काउंसलर का कार्ड है। अगर हम बात करें मनी के टर्म्स में इन्वेस्टमेंट की, तो आपको किसी से काउंसलिंग लेनी चाहिए, फिर आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। और ये पर्सन ऐसा होना चाहिए जो आपके लिए अननोन हो, किसी प्रोफेशनल के पास आप जा रहे हैं गाइडेंस लेने के लिए कि आपको कहाँ पर फाइनेंशियली इन्वेस्ट करना है। अगर आपके नोन में कोई पर्सन है और वो आपको ऐसे ही बताता जा रहा है कि आपको यहाँ इन्वेस्ट कर लेना चाहिए, आपको वहाँ इन्वेस्ट कर लेना चाहिए, मत सुनिएगा उस पर्सन की बात को, नहीं तो आपको नुकसान ही होगा और उस पर्सन से जो भी आपके संबंध हैं वो ख़राब हो जाएंगे, ठीक है। आपको इस इन्वेस्टमेंट के टर्म्स में अपने नज़रिए को बदलना और किसी प्रोफेशनल से आपको गाइडेंस लेनी है और उसके बाद बिल्कुल भी देरी नहीं करनी है। आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, जहां वो पर्सन कहेगा वहां पर आपको इन्वेस्ट करना है। सामने से कोई भी प्रपोजल लेकर आ रहा है कि आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर दीजिए, वहाँ पर इन्वेस्ट मत कीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप किसी लीगल कॉम्प्लिकेशन में नहीं तो फंस जाएंगे, ठीक है। अब अगर हम बात करें घर लेने की या फिर कोई फ्लैट लेने की, तो डेफिनेटली वो भी आप ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ के लिए मना करूँगी कि बना बनाया घर मत लीजिएगा, आप यहाँ पर कोई लैंड लेकर घर बना लीजिएगा, ठीक है।
शॉप ले सकते हैं आप, गैराज ले सकते हैं, लैंड ले सकते हैं बेसिकली, लेकिन बना बनाया घर या दोबारा से कोई घर बिक रहा है आप वो ले रहे हैं, वो नहीं लेना है, फ्लैट नहीं लेना है, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि उस चीज़ में कोई ना कोई लीगल कॉम्प्लिकेशन आपको परेशान करेगी, ठीक है। सो आई होप आपको आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग की एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का रहने वाला है। August का महीना आपके लिए किस तरह का होगा। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर टू ऑफ कप्स का कार्ड है। The next card over here is page of swords का कार्ड है। The next card over here is seven of swords का कार्ड है। The next is two of swords का कार्ड है। The next card over here is ten of swords का कार्ड है। The next card is queen of swords का कार्ड है। The next card over here is six of cups का कार्ड है and bottom of the deck पर पेज ऑफ कप्स का कार्ड है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, ये वक्त आपके लिए बहुत ज़्यादा टफ रहने वाला है। आपको अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्लियर करना है तो बेसिकली आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। लक आपको तभी सपोर्ट करेगा जब आपकी मेहनत हंड्रेड परसेंट होगी। इस महीने में जो आपके लॉजिक्स हैं पढ़ाई के, वो शायद दूसरे पर्सन को समझ नहीं आएंगे। आपके घर में आपका इस बात पर लड़ाई झगड़ा हो सकता है कि आप पढ़ाई इस तरह से करना चाहते हैं, बट आपके आसपास के जो लोग हैं वो आपको पढ़ाई करने नहीं देंगे, ठीक है। वो आपको उस तरीके से पढ़ाई नहीं करने देंगे जिस तरीके की पढ़ाई आप करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये एनर्जीज हैं यहाँ पर। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये भी नज़र आ रही है कि आप जिन फ्रेंड्स के ऊपर अपनी पढ़ाई के लिए रिलाई करने वाले हैं, वो फ्रेंड्स जो हैं वो ट्रस्ट वर्दी नहीं है, उनके ऊपर आपको रिलाई नहीं करना चाहिए, ठीक है। इस मंथ में आप जिन लोगों पर ट्रस्ट करने वाले हैं अपने नोट्स को लेकर, आप जिन लोगों पर इस तरह से ट्रस्ट करने वाले हैं कि वो आपके वेल विशर हैं, वही आपकी पढ़ाई में हर्डल्स क्रिएट करेंगे। तो आप अगर अपने इस पेनफुल साइकिल को एंड करना चाहते हैं तो अपनी पढ़ाई आप किस तरह से कर रहे हैं वो किसी के साथ भी शेयर मत कीजिए। आपने अपने एक्सपीरियंस से बहुत कुछ सीखा है, आपने सेमी एग्ज़ाम बहुत बार दिया भी होगा जो आपका क्रैक नहीं हुआ, अपने एक्सपीरियंस को इम्प्लीमेंट कीजिए, तभी आप इस एग्ज़ाम में सक्सेसफुल हो पाएंगे। अदरवाइज़ पढ़ाई के लिए ये महीना आपके लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट रहने वाला है। किसी एग्ज़ाम का लास्ट चांस है तो ये एग्ज़ाम दीजिएगा ही मत, ठीक है। सो आई होप आपको आपके पढ़ाई और कॉम्पिटिटिव्स की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी जेमिनाई पीपल। आइए जानते हैं कि इस मंथ में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए। What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए। What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए। पहला यहाँ पर ग्रीन तारा माँ का कार्ड है, देन इज असेंशन का कार्ड है यहाँ पर, the next card is open communication का कार्ड है, the next card is sacred vision का कार्ड है, the next card over here is sacred self का कार्ड है and bottom of the deck पर सोल एक्सपेंशन का कार्ड है यहाँ पर। ओके, सो इस मंथ में सबसे पहली चीज़ जो इम्पॉर्टेंटली आपको फोकस करना है जिस चीज़ पर, वो ये है कि आपको बहुत सारी चीज़ों के बीच में कनेक्शन समझ आएगा, आपकी कॉन्शियसनेस बढ़ रही है, आपकी लाइफ के अंदर कौन सी चीज़ किस वजह से हो रही है वो सारी चीज़ें आपको पता लगेंगी। इस मंथ में आपको ओम का जाप कंप्लीटली करना है, किसी भी दिन पर स्किप नहीं करना है। आप नंबर वाइज काउंट करके भी कर सकते हैं या फिर आप वैसे भी कर सकते हैं। आपको ओम की जो ध्वनि है अपने थ्रोट चक्रा से निकालनी है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये आपको एक मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है। दूसरी बात, यहाँ पर ओपन कम्युनिकेशन का कार्ड है। इस महीने में आपको अगर किसी की कोई भी बात बुरी लग रही है या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि मुझे इस पर्सन को ये चीज़ कहनी है, तो उस पर्सन को कह दीजिएगा। आप प्यार से बात करेंगे, सामने वाला पर्सन आपकी बात को ज़रूर सुनेगा, ठीक है। आपकी बात को कोई भी नज़रअंदाज नहीं करने वाला है। और वेडनेसडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस है उसमें मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। एंजलिक गाइडेंस मेरे दूसरे channel soul divine journey tarot पर आती है। उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। यहाँ पर असेंशन का कार्ड है। इस मंथ में आपको मेडिटेशन रोज करनी है ताकि आप अपनी सोल के साथ अपना गहरा कनेक्शन बना सकें। आप जो लाइट बाहर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं ना, बाहर आपको वो लाइट नहीं मिलने वाली, वो लाइट आपके अंदर ही है। अपने लाइफ में इस डार्कनेस से अगर बाहर निकलना चाहते हैं तो उस लाइट को पहचानने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर सुप्रीम प्रोटेक्शन का कार्ड है, आपको माँ ग्रीन तारा की तरफ से प्रोटेक्शन मिल रही है। आपके जो कार्मिक कॉर्ड्स हैं वो कट होते हुए इस महीने में नजर आ रहे हैं। हो सकता है कि आपका कनेक्शन कुछ लोगों के साथ कट हो जाए, तो उन लोगों को अपनी लाइफ से जाने दीजिएगा। अपनी लाइफ में लिमिटेशन लाने की कोशिश मत कीजिएगा। आपको ये लिमिटेशंस तोड़कर आगे की ओर बढ़ना है, ईश्वर पर भरोसा रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर सीक्रेट विजन का कार्ड है। देखिए, आपको अपनी लाइफ के अंदर फॉरगिवनेस की एनर्जी को प्रैक्टिस करना है ताकि आप खुद को हील कर पाए। आप जिन लोगों को माफ़ नहीं कर पा रहे हैं ना, आप उनकी एनर्जी से टैप आउट नहीं हो पा रहे हैं और उसकी वजह से आप वहीं पर ही बार-बार आकर अटक जाते हैं। आपको ये बात को समझने की ज़रूरत है कि उसी ईश्वर का कण उन लोगों में भी है जिन जिस ईश्वर ने आपको बनाया है, ठीक है। तो प्यार की कोई सीमा नहीं होती है। इस बात को पहचानते हुए, समझते हुए आपको उन लोगों को माफ़ कर देना है जिन्होंने आपको हर्ट किया है और ख़ुद को भी माफ़ कर देना है कि आपने कुछ गलत फैसले अपनी लाइफ के अंदर बनाए हैं। और ट्यूसडे और संडे की एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो भी आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। यहाँ पर सीक्रेट सेल्फ का कार्ड है। देखिए, आपके अंदर स्पेशल गिफ्ट्स हैं, उन गिफ्ट्स को पहचानिए, तभी आप अपने रिदम को यूनिवर्स के रिदम के साथ मैच कर पाएंगे। इसका मतलब खुद को जानने की ज़रूरत है, दूसरों को लेकर जजमेंटल नहीं होना है, बल्कि खुद को जानने की कोशिश कीजिए, इनर वर्क करने की कोशिश कीजिए। ये है आपका mode of action. I hope आपको आपका मोड ऑफ एक्शन क्लियर हो गया होगा। ट्यूसडे, वेंसडे और संडे की एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। आइए अब हम इस डेक से देखते हैं कि इस मंथ में डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, क्या मैसेजेस देना चाहते हैं। जेमिनाई पीपल, आइए जानते हैं डिवाइन आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं इस August के महीने के लिए, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर एम्ब्रेसिंग एंथुसियाज्म का कार्ड है। The next card is taking shelter का कार्ड है। The next card over here is begin now का कार्ड है। The next card over here is miracles का कार्ड है। The next card over here is breaking trail का कार्ड है। And bottom of the deck पर फाइंडिंग सेंचुरी का कार्ड है। तो डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि अब आपकी लाइफ के अंदर इतनी खुशियां आपको मिलने जा रही हैं कि आप लोगों को चिल्लाकर बताएंगे कि आप कितने टफ रास्ते को कवर करके अपनी इन खुशियों को हासिल कर पाए हैं, ठीक है। तो this is a blessing from divine. लेकिन डिवाइन आपको ये भी मैसेज देना चाहते हैं कि कुछ सवालों के जवाब आप अपने से बाहर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, उन सवालों के जवाब आपको आपके अंदर से ही मिलेंगे। तो अगर आपको किसी चीज़ के बारे में नहीं पता लग रहा है तो उन सवालों के जवाब अपने अंदर से ढूंढने की कोशिश कीजिए। जिस भी टफ सिचुएशन से आप गुजरे हैं वो टफ सिचुएशन अब ख़त्म हो रही है, आपको उस टफ सिचुएशन से बाहर निकाला जा रहा है, आपको ब्रेक थ्रू मिलने वाला है।
अब आप अपनी खुशियों की तरफ को पहला कदम बढ़ाइए। आपके जीवन के अंदर अब चमत्कार होंगे। अब आप अपनी लाइफ के अंदर मिरेकल्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये डिवाइन आपसे कहना चाहते हैं। और इस मंथ से आपके लिए कोई स्पिरिचुअल सोर्स भी ओपन हो रहा है, मतलब किसी पर्सन की तरफ से आपको कुछ गाइडेंस मिलेगी या फिर आपको एंजल्स या फिर आपके जो गार्डियन एंजल है वो आपको गाइडेंस देंगे और आपका पाथ थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी की और भी शिफ्ट होगा। बहुत अच्छी एनर्जी है ये, बहुत बड़ी ब्लेसिंग है आपके लिए। So I hope Gemini people आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.